आज हम बताएँगे संज्ञा किसे कहते हैं। परिभाषा है, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान तथा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। एग्जाम्पल है नदी, पहाड़, हवा, गुच्छा, दूध, सीता इत्यादि। यह एक बात स्मरण रखने की है कि संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु आदि को नहीं बल्कि उनके नाम को कहते हैं। अर्थ है, अर्थ की दृष्टि से संज्ञा के पांच भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा और द्रव्यवाचक संज्ञा। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिससे एक ही व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कन्हैया, राधा, गंगा, दिल्ली, पटना इत्यादि। दूसरा है जातिवाचक संज्ञा, जिससे संपूर्ण जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लड़का, पहाड़, नदी, बैल, वृक्ष इत्यादि। तीसरा है भाववाचक संज्ञा, जिससे किसी वस्तु के गुण, दशा, स्वभाव, अवस्था इत्यादि का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे ईमानदारी, चालाकी, लालिमा, जवानी, लंबाई इत्यादि। समझने योग्य है, भाववाचक संज्ञा वे शब्द है जिसे हम अनुभव के आधार पर जानते हैं। चौथा है समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जिससे किसी पदार्थ, प्राणी तथा व्यक्ति के समूह का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सभा, घौद, सेना, भीड़, निरोग इत्यादि। लास्ट है द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जिससे किसी धातु या द्रव्य का बोध हो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मैं दूध, सोना, कोयला, घी, चावल इत्यादि। संज्ञा का रूपांतर लिंग, वचन, कारकादि के कारण संज्ञा के रूप बदलते हैं। जैसे लड़का शब्द लिंग के कारण लड़की, वचन के कारण लड़के और कारकादि के कारण लड़कों ने, लड़कों को इत्यादि रूपों में बदल बदल जाता है। यदि ये हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर।
नेक्स्ट वीडियो में। यदि हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलिएगा। शेयर तो ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।